देखिए, दरअसल जेट एयरवेज की दिक्कतें जो है या फिर हम कहेंगे कि रिवाइवल प्लान जो है उसमें शायद अभी और देरी लग सकती है, क्योंकि NCLT की तरफ से जो आदेश आया है वो शायद इसके रिवाइवल प्लान में थोड़ी दिक्कत पैदा कर सकता है। देखिए, पहले हुआ यह था कि जब जेट एयरवेज पहले फ्लाई करता था तो उसके पास करीब 30 जगहों पे 170 फ्लाइंग स्पॉट्स थे और अब दरअसल स्लॉट्स है और अब दरअसल NCLT ने कहा है कि आपको आपके जो पुराने स्लॉट्स है वो वापस नहीं मिलेंगे। दरअसल एक सिद्धांत होता है यूज it और लूज इट, यानी कि अगर या तो आप अपने स्लॉट्स को यूज करें और अगर यूज नहीं करते हैं तो वो स्लॉट किसी और को दे दिए जाते हैं। और उसी सिद्धांत के बेसिस पे NCLT ने कहा है कि आपको जो आपके पुराने स्लॉट्स है वो फिर से नहीं मिलेंगे और आपको फिर से अप्लाई करना पड़ेगा नए स्लॉट्स के लिए। और स्लॉट्स मिलना आप तो जानते ही हैं कि एविएशन इंडस्ट्री में कितना इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जितना रेवेन्यूज आते हैं वो एक्चुअली अगर आपको सही स्लॉट मिल जाए तो आपके सीधे सीधे रेवेन्यूज और प्रॉफिट पे वो इंपैक्ट करता है। और इसी का इंपैक्ट दरअसल जो है वो इस कंपनी के रिवाइवल प्लान पे पड़ सकता है, क्योंकि कैलरॉक और जलान कंसोर्शियम ने जो रिवाइवल प्लान दिया था उसमें करीब साढ़े सात हजार करोड़ के आसपास के क्लेम्स जो है उसको मंजूरी मिली थी और इसके चलते जो फाइनेंशियल क्रेडिटर्स है उनको करीब 95% के आसपास का हेयर कट लेना था। अब इस साढ़े सात हजार करोड़ में से करीब 385 करोड़ के आसपास का भुगतान का प्रस्ताव जो है वो रखा गया था। उसमें से 185 करोड़ का जो भुगतान है वो दरअसल ऑपरेशन शुरू होने के 180 दिन बाद दिया जाना था और बाकी जो 195 करोड़ है उसको ये लोग जीरो कूपन बॉन्ड के जरिए देने वाले थे। यानी कि अब अगर स्लॉट इस कंपनी के पास नहीं है तो इस कंपनी के लिए तो दिक्कत है, क्योंकि रिवाइवल इसका जल्दी नहीं होगा। लेकिन अगर स्लॉट मिलने में देरी हुई तो बैंक्स को जो पैसे मिलने वाले थे, जो भी थोड़े बहुत मिलने वाले थे, वो मिलने में भी देरी होने वाली है। और सबसे बड़ा एक्सपोजर एसबीआई का है 1600 करोड़ के आसपास का, येस बैंक का 1000 करोड़ के आसपास का एक्सपोजर है। तो जो 385 करोड़ मिलने वाले थे उसमें शायद 195 करोड़ तो मिल जाएंगे, 185 करोड़ मिलने में बैंक्स को देरी लगेगी और जेट एयरवेज को उड़ने में देरी लगेगी।